आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। पहले मुख्य समाचार। महाराष्ट्र हरियाणा विधानसभा चुनाव के परिणाम आज आएँगे। प्रदेश के झाबुआ में हुए उपचुनाव की मतगणना भी कुछ ही देर में शुरू होगी। प्रदेश में बढ़ते हुए वायु प्रदूषण पर मुख्यमंत्री ने चिंता जताई है। उन्होंने व्यापक जागरूकता अभियान चलाने के निर्देश भी दिये। केंद्र सरकार ने गेहूँ सहित रबी सीजन की कई फसलों के समर्थन मूल्य में वृद्धि की है। किसानों की आमदनी दोगुना करने की दिशा में यह निर्णय लिया है। और भारत और बांग्लादेश के बीच चौदह से अट्ठारह नवंबर के बीच पहला टेस्ट क्रिकेट मैच इंदौर के होलकर स्टेडियम में खेला जाएगा। अब समाचार विस्तार से। महाराष्ट्र और हरियाणा विधानसभा चुनाव के मतों की गिनती आज सुबह आठ बजे से शुरू होगी। साथ ही सत्रह राज्यों में विधानसभा की इक्यावन सीटों और लोकसभा की दो सीटों के लिए हुए उपचुनाव की मतगणना भी आज ही की जाएगी। लोकसभा उपचुनाव वाली दो सीटों में बिहार के समस्तीपुर और महाराष्ट्र में सातारा शामिल हैं। गौरतलब है कि महाराष्ट्र विधानसभा की दो सौ अट्ठासी सीटों और हरियाणा विधानसभा की नब्बे सीटों के लिए सोमवार को मतदान हुआ था। इसी दिन विधानसभा की इक्यावन और लोकसभा की दो सीटों के लिए उपचुनाव भी कराए गए थे। आकाशवाणी का समाचार सेवा प्रभाग नतीजों पर आज जनादेश 2019 का प्रसारण करेगा। इसे आकाशवाणी के एफएम गोल्ड चैनल और अन्य मीटरों पर सुबह साढ़े आठ बजे से दोपहर दो बजे तक सुना जा सकेगा। यही चर्चा रेडियो ब्रिज कार्यक्रम में रात साढ़े नौ बजे से साढ़े दस बजे तक प्रसारित की जाएगी। प्रादेशिक समाचार भी दोपहर ढाई बजे की जगह दो बजकर पंद्रह मिनट पर प्रसारित होंगे। मध्यप्रदेश की झाबुआ विधानसभा में हुए उपचुनाव की मतगणना भी आज होगी। मतगणना आज सुबह आठ बजे झाबुआ के शासकीय पॉलिटेक्निक कॉलेज परिसर में शुरू होगी। अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित इस सीट से भानु भूरिया भाजपा प्रत्याशी हैं, जबकि कांग्रेस ने पूर्व केंद्रीय मंत्री कांतिलाल भूरिया को मैदान में उतारा है। मतगणना की तैयारियों पर जानकारी दे रहे हैं हमारे झाबुआ संवाददाता।
पहले आधे घंटे में पोस्टल बैलेट पेपर की तीन टेबलों पर मतगणना होगी। साढ़े आठ बजे से ईवीएम मशीन चौदह टेबलों पर लाई जाएगी, जहाँ ईवीएम मशीनों पर पड़े मतों की गिनती होगी। इन चौदह टेबलों पर 26 राउंड में तीन सौ छप्पन मतदान केंद्रों की ईवीएम मशीनों में पड़े मतों की गणना होगी। यहाँ आपको यह बताना लाजमी है कि यह उपचुनाव गुमान सिंह डामोर के रतलाम झाबुआ सांसद बनने के बाद अपने विधायक पद से इस्तीफा देने से हो रहा है। झाबुआ विधानसभा में दो लाख सतहत्तर हजार पाँच सौ निन्यानवे मतदाताओं में से एक लाख बहत्तर हजार एक सौ चौवालीस मतदाताओं ने अपने मत का उपयोग कर अपने ग्यारहवें विधायक को चुना है। इस चुनाव में अपना भाग्य आजमा रहे पाँच उम्मीदवारों में से झाबुआ विधानसभा क्षेत्र से ग्यारहवां विधायक कौन बनेगा, यह तो आज होने वाली मतगणना के बाद ही पता चल पाएगा।
प्रादेशिक समाचार के लिए झाबुआ से मैं हरीश कुमार यादव।
गौरतलब है कि प्रदेश में सत्तारूढ़ कांग्रेस और विपक्षी भाजपा के लिए ये सीट सम्मान का विषय बन गई है। राज्य विधानसभा में फिलहाल सत्तारूढ़ कांग्रेस के 114 सदस्य हैं। अगर पार्टी इस सीट पर जीत दर्ज करती है तो बहुमत की 116 सीटों के और करीब पहुँच जाएगी। मुख्यमंत्री कमलनाथ ने प्रदेश में बढ़ते प्रदूषण पर चिंता व्यक्त की है। श्री नाथ ने कहा है कि केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की रिपोर्ट के आधार पर मध्यप्रदेश के छह शहरों भोपाल, इंदौर, देवास, ग्वालियर, सागर और उज्जैन को नॉन अटेनमेंट सिटी घोषित किया गया था। ये घोषणा परिवेशीय वायु में धूल कणों की मात्रा निर्धारित मानकों से अधिक पाए जाने के कारण की गई थी। मुख्यमंत्री ने प्रदूषण की रोकथाम को लेकर जागरूकता अभियान चलाने के लिए आवश्यक निर्देश जारी किए हैं। गौरतलब है कि केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की रिपोर्ट में प्रदेश के भोपाल, दमोह सहित अन्य शहरों में अत्याधिक वायु प्रदूषण की बात सामने आई है। प्रदेश सरकार ने रबी वर्ष 2019-20 के लिए विभिन्न फसलों के प्रमाणित बीज के उपार्जन, विक्रय और अनुदान दरों का निर्धारण किया है। किसान राज्य बीज और फार्म विकास निगम, सेवा सहकारी समिति और बीज संघ की सदस्य बीज उत्पादक समिति से अनुदान वाला प्रमाणित बीज खरीद सकते हैं। बीज वितरण पर अनुदान सीधे किसानों के बैंक खातों में जमा किया जाएगा।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR NEWS Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर या AIR न्यूज़ ऐप पर भी ये समाचार सुन सकते हैं।
समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। केंद्र सरकार ने वर्ष 2019-20 के लिए सभी रबी फसलों के न्यूनतम समर्थन मूल्य में वृद्धि की है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडल समिति ने कल ये फैसला लिया है। रबी विपणन सत्र 2020-21 के लिए मसूर पर तीन सौ पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल, कुसुम पर दो सौ सत्तर रुपये, चना दो सौ पचपन रुपये, सरसों दो सौ पच्चीस रुपये, गेहूँ और जौ का समर्थन मूल्य पचासी रुपये प्रति क्विंटल बढ़ाया गया है। नए मिनिमम सपोर्ट प्राइस एमएसपी को मंजूरी देकर उत्पादन की औसत लागत के करीब डेढ़ गुना तक लाने का प्रयास किया गया है, जिसकी घोषणा सरकार ने केंद्रीय बजट 2018-19 में की थी। सरकार का दावा है कि किसानों को न्यूनतम 50 प्रतिशत लाभ प्रदान करने के उद्देश्य और 2022 तक इनकी आय को दोगुना करने के लिए प्रभावी कदम उठा रही है।
बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के तहत धार जिला मुख्यालय पर कल बिटिया उत्सव का आयोजन किया गया। समारोह में अतिथियों ने बालिका शिक्षा और समाज में महिलाओं की स्थिति पर अपने विचार रखे। महिला एवं बाल विकास विभाग के अफसरों ने लिंगानुपात को लेकर चिंता भी व्यक्त की। उन्होंने बताया कि लिंगानुपात एक हजार पुरुषों की तुलना में नौ सौ चौवन ही है। उत्सव में ऐसे माता पिता जिनकी एक या दोनों संतान बेटियाँ हैं, उनको प्रशस्ति पत्र प्रदान कर सम्मानित किया गया। गौरतलब है कि केंद्र सरकार द्वारा बालिका लिंगानुपात में सुधार और बालिका शिक्षा को प्रोत्साहन के लिए ये अभियान संचालित किया जा रहा है। अब बात मौसम की। प्रदेश में ठंड ने दस्तक दे दी है। सबसे कम 15 डिग्री सेल्सियस तापमान बैतूल और ग्वालियर में दर्ज किया गया। पिछले 24 घंटों के दौरान होशंगाबाद, सागर और रीवा जिलों में कहीं कहीं वर्षा दर्ज की गई। खंडवा में सर्वाधिक 36 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई। इंदौर में 14, बुरहानपुर में 17, धार में 32 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। राजधानी भोपाल में कल रात भी बूंदाबांदी हुई। यहां शून्य दशमलव सात मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई। भोपाल में अधिकतम तापमान तेईस दशमलव दो डिग्री सेल्सियस दर्ज हुआ है, जो सामान्य से आठ डिग्री कम है। हालाँकि न्यूनतम तापमान सामान्य से दो डिग्री ज्यादा उन्नीस दशमलव दो डिग्री सेल्सियस रहा। मौसम विभाग ने धनतेरस से दीपावली तक बादल छाए रहने का अनुमान जताया है। वहीं विभाग ने धार, खंडवा, खरगोन, अलीराजपुर, झाबुआ और बड़वानी सहित कई जिलों में कुछ स्थानों पर गरज चमक के साथ बौछारें पड़ने की संभावना जताई है। भारत और बांग्लादेश के बीच पहला क्रिकेट टेस्ट मैच चौदह से अट्ठारह नवंबर तक इंदौर के होलकर स्टेडियम में खेला जाएगा। इस मैच की तैयारियों को लेकर कल जिला प्रशासन और मध्यप्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन के अधिकारियों की बैठक हुई। बैठक में टेस्ट मैच की तैयारियों के संबंध में चर्चा की गई। मैच के दौरान स्वच्छता के साथ ही प्लास्टिक फ्री शहर का संदेश दिया जाएगा। बैठक में भीड़ और यातायात प्रबंधन सहित मैच की तैयारियों को लेकर कई निर्णय लिए गए। गौरतलब है कि तीन टी ट्वेंटी और दो टेस्ट मैच खेलने के लिए बांग्लादेश की पुरुष क्रिकेट टीम नवंबर में भारत के दौरे पर आने वाली है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। प्रदेश में खरीफ 2019 की फसलों की बिक्री के लिए पंजीयन 30 अक्टूबर तक होंगे। किसान मक्का, सोयाबीन, मूंग, उड़द, अरहर, मूंगफली, कपास, तिल आदि के लिए पंजीयन करा सकेंगे। प्रदेश के नगरीय प्रशासन विभाग भोपाल ने नीमच नगरपालिका रामपुर के अध्यक्ष गोविंद सोनी को पद से हटा दिया है। उनके खिलाफ राज्य शासन में कई शिकायतें पहुँची थी। ग्वालियर में क्षेत्रीय ग्रामीण विकास प्रशिक्षण केन्द्र पर नेहरू युवा केन्द्र के कार्यक्रम में जिला पंचायत के मुख्य कार्यपालन अधिकारी ने सिंगल यूज प्लास्टिक पर रोकथाम के सुझाव दिए। उमरिया जिले में आज संयुक्त राष्ट्र दिवस पूरे सम्मान के साथ मनाया जाएगा। सभी शासकीय कार्यालयों में राष्ट्रध्वज के साथ संयुक्त राष्ट्र संघ का ध्वज भी फहराया जाएगा। और खंडवा कलेक्टर तन्वी सुन्द्रियाल ने अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि सीएम हेल्पलाइन में दर्ज शिकायतों का समय सीमा में निराकरण करें। निराकरण से पहले संबंधित अधिकारी आवेदक से चर्चा कर उसकी संतुष्टि जरूर जानें।
अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। महाराष्ट्र हरियाणा विधानसभा चुनाव के परिणाम आज आएंगे। प्रदेश के झाबुआ में हुए उपचुनाव की मतगणना भी कुछ ही देर में शुरू होगी। प्रदेश में बढ़ते हुए वायु प्रदूषण पर मुख्यमंत्री ने चिंता जताई है। उन्होंने व्यापक जागरूकता अभियान चलाने के निर्देश भी दिए। केंद्र सरकार ने गेहूं सहित रबी सीजन की कई फसलों के समर्थन मूल्य में वृद्धि की है। किसानों की आमदनी दोगुना करने की दिशा में यह निर्णय लिया गया है। और भारत और बांग्लादेश के बीच चौदह से अट्ठारह नवंबर के बीच पहला टेस्ट क्रिकेट मैच इंदौर के होलकर स्टेडियम में खेला जाएगा। इस बुलेटिन में इतना ही। आकाशवाणी भोपाल से अगला प्रादेशिक समाचार बुलेटिन सुनिए दोपहर दो बजकर पंद्रह मिनट पर। नमस्कार।